हेलो फ्रेंट्स ताफूल फॉर्म डिक्स नरी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंट्स आज के इस वीडियो से मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ एक और नई सीरीज जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि मद्ध्य प्रदेश के अंतरगत जितने भी जिले हैं उनके बारे में पर्टिकलर इंफॉर्मेशन जो कि आपको देगी दार्सनिक और जितने भी टूरिज्म प्लेस हैं उन सभी के बारे में इंफॉर्मेशन क्योंकि फ्रेंट्स आपने लास्ट येर यदि MPSI का एक्जाम दिया होगा तो आपको यह चीज पता होगी कि पिछल बारे में बताऊंगे प्रतेक जिली की पर्टिकलर जो भी वहां पर घूमने लाइक जगहां है जो भी प्लेस हैं टूरिज्म प्लेस हैं उनके बारे में आपको बताऊंगी तो चलिए आज के इस जो वीडियो है इसमें मैं सबसे पहले सुरू कर रहे हूं जबलपूर जिल हैं और वह चीजें आपको जल्दी से समझ में आती हैं इसके लाबा कुछ छोटी सी इनफर्मेशन यहां पर मैंने आपको दी हुई है कि जबलपूर को कौन-कौन से जवलपूर से कौन-कौन से नेसनल हाइवेस गुजरते हैं जो की पहला है नह 7 जो की पूरे जबलपूर को दो डिवाइडे दो पार्ट में डिवाइड करता है इसके साथ ही है एनेच 45 यह भी जबलपूर को टू पार्ट में डिवाइड करता है इसके अलाबा है एनेच नेसनल हाइवे 12A और नेसनल हाइवे 12 यह हुई एक बेसिक सी इंफोर्मेशन अब बात करते हैं कि जो जब में विश्नु बराह मंदिर है आप इस मैप में देखिए सिहोरा यहां पर इस्थित है जो कि जबलपुर के अंतरगत आता है अब मैं आपको बताती हूं तीवर के बारे में तीवर उसे प्राचीन रास्थानी माना गया था इसके अलाबा यहां पर त्रिपुर सुंधरी वैसे व क्यास बनाने वाली जगह है और आप इससरे सब्रापात इसके इसके साथ हूं पर सफेद संघ मर्मर आता है और आप सब यहां पर जाएंगे तो कई सारी बनी हुए चीजे हूं पर देखने को मिलेंगी और अच्छी और बहतर चीज़े भी मिलेंगी। इसके साथ ही जो भेरा घार काफी अच्छी जगा है जो यहां पर इस की चीज हूञ produkt है जैसे की जो महारे महात्मा गांदी थे उनकी अस्थियां इस घाट पर प्रवाहित की गये थी और ये जो तिलवारा घाट है यह भी नर्वदा नदी के तट पर ही बना हुआ है हैना इसके अलावा त्रिपुरी कांग्रेश आधिवेशन जो की 1949 में हुआ था 1939 में हुआ था वे भी इसी इस्थान पर हुआ था इसके काफी important हो जाता है कि इस जगह के बारे में इस चीज के बारे में आपको पूरी information हो इसके बात तिलवारा में माला देवी मंदिर भी है और जैनियों का तीर तिस्थान जो की पीजन हरी जैन मंदिर के नाम से जाना जाता है वे भी यहां तिलवारा पर इस्थित है इसके बात जबा भेरागार्ट से थोड़ी आगे जाएंगे तो आपको मिलेगा वहां पर धुआधा जलप्रपात यह आप मैप में यहां पर देख सकते हैं और जो भेरागार्ट का यह धुआधा जलप्रपात है यह काफी फेमस है यह इंडिया के बड़े वाटरफॉल्स में इसका नाम गिना जाता है इसकी लंबाई जो है लगबग 90 मीटर है तो इस वज़ए से यह काफी ज़्यादा फेमस है इसके बाद आप इस मैप में देख है आप इसे याद कर लीजे यह कई वार एक्जाम में पूछा गया है इसके बाद आपको खमर्या इसलिए याद रखना है क्योंकि यहाँ पर गयहूं और मक्का अनुसंधान केंद्र प्रस्तावित है अभी तक बना नहीं है लेकिन प्रस्तावित है और एक्जाम में के लिए प्रस्तावित हैं इसके बाद आप यह देखिए तिगवां या फिर इसे तिगवां के नाम से भी जाना जाता है और यह भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर गुप्त कालीन विश्नु मंदिर इस्थापित है हैना अब इसके बाद आता है बरेला जो है वहरानी दुर्गावती की समाधी है फ्रेंट्स यह 1857 की क्रांती जो हुई थी उसमें काफी इंका रोल था और यह जबलपूर की एक वारियर थी जिन्होंने अपने राज्जी के लिए काफी इंपॉर्टेंट काम किया था हैना फिर इसके बाद आता है आपक पर खुदवाय जाते हैं या पत्तर पर आकरती या लिखावर जो होती है तो आसोक के द्वारा लिखाए गए सिलले कहां थे गूपनात में थे फिर इसके बाद है यह 64 योगनी मंदिर जो की जबलपूर में ही इस्तित है और अंत में आता है आपका बरगी जो की यहां पर इसे बरगी डैम यहां पर एक डैम बनाया गया है यह इसे बरगी डैम बरगी बांध या फिर नर्वदा अवंती बाई सागर के नाम से जाना जाता है तो दोस्तों यह सारे प्लेसेज जो की जबलपूर के अंतर कताते हैं जिनके बारे में आपको जानना काफी इंपोर्ट झाली।